इस वीडियो में मैं आपको स्लाइस कमांड के बारे में बताऊंगा। स्लाइस कमांड का यूज़ जो होता है वो काटने के लिए यूज़ होता है। अगर आप किसी ऑब्जेक्ट को बीच में से काट के देखना चाहते हैं तो आप उसको स्लाइस कमांड से काट के देख सकते हैं। कैसे? जैसे मैं एक ये टोरस ही बना लेता हूँ, यहाँ पर क्लिक किया मैंने और इस तरीके से मैंने ये एक ऑब्जेक्ट बना लिया ऐसे। अगर आप इसको बीच में से काट के देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। वो कैसे? स्लाइस कमांड पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर होम टैब में Solid Editing पैनल में स्लाइस कमांड होती है हमारे पास, इस पर क्लिक करेंगे और ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे, जिस ऑब्जेक्ट को स्लाइस करना है, जैसे इस ऑब्जेक्ट को करना है, और एंटर। और कहाँ से स्लाइस करना चाहते हैं, स्लाइस स्लाइस की कमांड क्या मतलब लाइन कहाँ पर होनी चाहिए, तो मैंने एक इस तरह से लाइन बनाई इसमें। और उसके बाद साइड देंगे इसको, इस साइड से स्लाइस करना है या इस साइड से, लेफ़्ट या राइट। मैंने लेफ़्ट साइड दी तो ये इस साइड से स्लाइस होकर आ जाएगा और ये बीच में से कट जाएगा इस तरीके से। इसमें और भी ऑप्शन होते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर एक बॉक्स बना लिया, ये एक सिलेंडर बना लेता हूँ यहाँ पर इस तरीके से। अब मैं इनको स्लाइस करना चाहता हूँ, मैं स्लाइस कमांड दूंगा इसको, slice, select object, enter. Slice कहाँ से करना चाहते हैं वो लाइन देंगे यहाँ पर। आप इसको इस तरह से टॉप में रख के भी दे सकते हैं, ऐसे जहाँ पर स्लाइस देनी है, और साइड, तो इस तरीके से ये स्लाइस हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं स्लाइस हो लेकिन जो हमारा बाकी ऑब्जेक्ट था वो डिलीट ना हो, आप उसको रखना चाहते हैं और स्लाइस भी करना चाहते हैं, बीच में से उसको कट लाइन देना चाहते हैं, तो वो कैसे देंगे? उसके लिए मैं एक और ऑब्जेक्ट बनाता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर एक सिलेंडर बना लिया इस तरीके से, और मैंने कमांड दी स्लाइस। स्लाइस कमांड देके मैं ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके जब एंटर करता हूँ और मैं इसको एक्सिस देता हूँ, इसकी लाइन देता हूँ जहाँ से मुझे स्लाइस करना है, जैसे यहाँ पर ऐसे। तो एंटर साइड देने से पहले मैं यहाँ पर देखूँगा कीप बोथ साइड्स, इस पर क्लिक करूँगा मैं, तो ये बस क्लिक करते ही यहाँ पर देखेंगे ये स्लाइस हो गया बीच में से और ये दो ऑब्जेक्ट में डिवाइड हो गया। एक ऑब्जेक्ट ये रहा, अगर इसको मूव करके देखें तो ये दो ऑब्जेक्ट में इस तरीके से स्लाइस हो गया। अगर आप किसी पर्टिकुलर डायमेंशन के अकॉर्डिंग स्लाइस करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। आप उसके लिए अपने व्यू पोर्ट को डिवाइड कर लें दो पार्ट में, तीन पार्ट में, जितने में भी करना चाहें, जिससे आसानी रहे। जैसे मैंने टू पार्ट में डिवाइड कर लिया और मैं इसको टॉप व्यू में कर लेता हूँ, इस वाले व्यू को टॉप में इस तरीके से।
इस तरीके से मैंने टॉप व्यू में कर लिया इसको, और ये मैंने आइसोमेट्रिक में। अब मैं यहाँ पे एक बॉक्स बनाता हूँ। होम टैब पे जाकर यहाँ पर एक मैंने बॉक्स बना लिया और ये बॉक्स मैंने इस तरीके का बना लिया और इस वाले व्यू में ये रहा बॉक्स। अब मैं इसको स्लाइस करना चाहता हूँ, तो मैं स्लाइस कमांड पर क्लिक करूँगा, ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करूँगा और एंटर। अब मैं स्लाइस की यहाँ पर देखें, slice specify start point of slicing plane, तो मैं यहाँ पर इसका स्टार्टिंग पॉइंट दूंगा ऐसे और एंडिंग पॉइंट, यानी कि मैंने इसको हाफ हाफ कर दिया। मैंने मिड पॉइंट दिया है और मैं इसकी साइड दूंगा, इधर वाली इधर वाली या बोथ साइड रख सकता हूँ मैं। तो ये देखें यहाँ पर इसी तरीके से कट गया। हम इसको भी काट सकते हैं। मैं फिर से स्लाइस कमांड दूंगा, ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करूंगा, मैंने दोनों को काटना है, मैंने दोनों ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लिया, एंटर, और इस वाले व्यू पोर्ट में क्लिक करके ये देखें आप जिस व्यू पोर्ट में आप होंगे उस पर ये एक बॉर्डर बन के आ जाएगा, ये ब्लू कलर सी का, यानी कि आप इस व्यू पोर्ट में काम कर रहे हो। अब मैं इस पर क्लिक करूंगा तो इस पर आ जाएगा, यानी कि मैं इस व्यू पोर्ट पर काम कर रहा हूँ। आप इधर से भी काम कर सकते हो, इधर से भी, जैसे भी आपको आसानी लगे। अब मैं यहाँ पर जैसे मैंने इस डायरेक्शन में दे दिया इस तरीके से, और मैं कुछ एंगल दे देता हूँ इस तरीके से मैंने, और क्लिक कर दिया बोथ साइड, तो यहाँ पर इसी तरीके से ये स्लाइस हो जाएगा ऑब्जेक्ट। आप किसी ऑब्जेक्ट को चाहें तो हटा भी सकते हैं, रख भी सकते हैं, मूव भी कर करा सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो इस तरीके से आप स्लाइस को डिफरेंट तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई भी question है आप कमेंट में लिख सकते हैं। वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स को भी शेयर करें। Thank you.